नमस्कार दोस्तों, आपको यूट्यूब में फिर एक बार स्वागत है। मैं इससे पहले दो वीडियो बना चुका हूँ, 45 क्वेश्चन और 45 क्वेश्चन। 45 क्वेश्चन रेल के बारे में बनाया और 45 क्वेश्चन स्लीपर के बारे में बनाया। अगर आप लोग नहीं देखे होंगे तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप उसे देख लेंगे। और नेक्स्ट वीडियो बनाने का कोशिश कर रहा हूँ जिसमें आपको गिट्टी के बारे में पढ़ाया जाएगा। ये गिट्टी भी एक प्रकार से मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आप थोड़ा ध्यानपूर्वक पढ़ें। इसमें भी 45 क्वेश्चन कवर करने का कोशिश करूँगा, जो भी हिंदी मीडियम में आपके लिए महत्वपूर्ण होगा। सभी क्वेश्चन मोस्ट इम्पोर्टेंट है, सिलेक्टिव क्वेश्चन है। आप इसे याद कर लें ताकि जे ई पी जे पी वे में आसानी से आपका हो सके। ठीक है, मैं विशेष टाइम व्यर्थ नहीं करते हुए मैं क्वेश्चन के ऊपर चलता हूँ। 300 एम एम गिट्टी कुशन के साथ L W R track concrete sleeper पर गिट्टी प्रति मीटर की मात्रा कितना होगा? तो 300 एम एम गिट्टी कुशन अगर रहेगा तो इसकी गिट्टी की मात्रा जो होगी प्रति मीटर 2304 होगी। बड़ी लाइन पर गिट्टी सप्लाई के लिए अधिकतम अनुमत सर्कल घर्षण मूल्य होता है। तो ये अधिकतम सर्कल मूल्य जो होता है, घर्षण मूल्य, ये 30% होता है। बड़ी लाइन पर गिट्टी की आपूर्ति के लिए अधिकतम अनुमत कुल प्रभाव मूल्य, ये कुल प्रभाव मूल्य ये बड़ी लाइन पर जो है 20% होगा। मशीन से पीसी गिट्टी के मामले में 40 एम एम वर्ग की जाली छलनी पर प्रतिशत अवधारण की अनुमत सीमा होती है। तो ये 40 एम एम की जो अनुमत सीमा होती है ये 40 से 60% होना चाहिए। गिट्टी सप्लाई के मामले में यदि 40 एम एम वर्ग जाली छलनी पर प्रतिधारण 65 से 70% है तो अनुबंधित दर में कितने प्रतिशत की कमी किया जाएगा? समतल भूभाग में गिट्टी के ढेर की अनुमत न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? तो इसकी न्यूनतम ऊंचाई जो है समतल में 1 मीटर होनी चाहिए। प्रत्येक स्टैक की न्यूनतम गिट्टी मात्रा के लिए अनुमति होती है। तो ये प्रत्येक स्टैक के लिए न्यूनतम गिट्टी जो होती है ये 30 एम क्यू होती है।
गिट्टी सप्लाई के मामले में भुगतान करने के लिए उपकर में सकल माप का अनुमत संकोचन के वाइड में के लिए गिट्टी की कटौती होनी चाहिए। गिट्टी सप्लाई के मामले में भुगतान करने के लिए उपकर में सकल माप पर अनुमत संकोचन में वाइड के लिए प्रतिशत कटौती होती है, तो ये कुछ भी नहीं होती है। क्या पर्याप्त गिट्टी गहराई ट्रैक के रखरखाव को प्रभावित कर सकती है? हाँ, संरचना का दबाव बढ़ेगा। LWR के प्रावधान के मामले में कर्व के बाहर प्रदान की जाने वाली गिट्टी स्कंध की चौड़ाई होनी चाहिए, तो ये गिट्टी की चौड़ाई 500 mm होनी चाहिए। SWR track के लिए गिट्टी कुशन की न्यूनतम गहराई कितनी होनी चाहिए? तो ये 250 mm होनी चाहिए। कर्व पर गिट्टी का अतिरिक्त स्कंध चौड़ाई होनी चाहिए। कर्व पर जो है गिट्टी की स्कंध चौड़ाई 150 mm होनी चाहिए। तटबंध में पार्श्व ढलान बनाने को सामान्य रूप से रखा जाता है। तटबंध में रखा जाता है टू इन वन में। चिपकाए गए प्रतिरोधित जोड़ों के नीचे गिट्टी एमएम से कम नहीं होनी चाहिए। तो जहाँ जोड़ होता है वहाँ कम नहीं होनी चाहिए, तो 50 mm से कम नहीं होनी चाहिए। निम्न में से क्या मशीन से पीसा गिट्टी स्टैक को आकार में कमी के लिए अस्वीकार कर दिया जाता है? 35 परसेंट, बीस एम एम संतानवे परसेंट से अगर कम है तो उसे अस्वीकार कर दिया जाता है। नए कार्यों के लिए गिट्टी स्तर पर संरचना शीर्ष की होगी, तो नए कार्यों के लिए ये तीस में एक होगी। कटिंग तथा कैच नालियों के प्रभावी निकास के लिए पार्श्व नाली का बेड लेवल आवश्यक निर्माण स्तर से सेमी ऊंचा होना चाहिए।
नीचा।
तो कटिंग या कैच नाली जो है रेल लेवल से तीस एम एम नीचा होनी चाहिए। एक पीआरसी स्लीपर के रेल सीट के नीचे न्यूनतम गिट्टी कुशन होनी चाहिए, तो न्यूनतम गिट्टी कुशन ढाई सौ एम एम होनी चाहिए।
गिट्टी जांच में जल अवशोषण जांच का अधिकतम मूल्य प्रतिशत होता है, तो जल का प्रतिशत होता है एक परसेंट। स्टैक माप की तुलना में गिट्टी के बैगन माप के लिए अनुमत संकोचन होता है, तो गिट्टी के बैगन माप के अनुमत संकोचन होता है ये आठ परसेंट होता है। गिट्टी के छलनी विश्लेषण के लिए प्रयोग किए गए वर्ग जाल के आकार एम एम का होता है। तो गिट्टी के छलनी का आकार जो होता है कितना कितना एम एम का होता है, तो ये होता है आपको पैंसठ एम एम, चालीस एम एम और बीस एम एम की जाली होता है। गिट्टी के ढेर के पार्श्व ढलान से अधिक समतल नहीं होना चाहिए, तो इसका ढलान जो है 1.5 अनुपात वन से अधिक नहीं होना चाहिए। ग्रुप ए LWR बड़ी लाइन ट्रैक के लिए सिफारिश गिट्टी कुशन की न्यूनतम गहराई एम एम होती है, तो न्यूनतम गहराई जो होती है वो 300 एम एम होती है। सभी बड़ी लाइन मार्ग में ट्रैक नवीकरण के लिए कुशन की न्यूनतम गहराई सी टी आर और टी एस आर एम एम होती है, तो इसका जो होती है वो 300 एम एम होती है। बड़ी लाइन मार्ग में सभी दोहरीकरण, गेज कन्वर्जन तथा नई लाइन निर्माण में कुशन की न्यूनतम गहराई एम एम में होनी चाहिए, तो न्यूनतम गहराई कुशन होनी चाहिए वो 350 एम एम होनी चाहिए। पैंसठ एम एम छलनी पर मशीन से पीसे पत्थर की गिट्टी के धारण का प्रतिशत अधिकतम पाँच प्रतिशत हो तो क्या होगा? कटौती के बिना अनुबंधित दर के अनुसार भुगतान किया जाएगा, यानी उसे कुछ भी काटा नहीं जाएगा। चालीस एम एम छलनी पर मशीन से पीसे पत्थर की गिट्टी के धारण का प्रतिशत सिक्सटी प्रतिशत छोड़कर तथा सिक्सटी फाइव प्रतिशत को शामिल कर के बीच में हो तो क्या होगा? उसे अनुबंधित दर में पाँच प्रतिशत की कटौती पर भुगतान पूर्ण स्टैक के लिए किया जाएगा। मैं दोस्तों चालीस एम एम छलनी पर मशीन से पीसे पत्थर की गिट्टी की धारण का प्रतिशत सत्तर प्रतिशत से अधिक हो तो स्टैक को अस्वीकार कर दिया जाएगा। उसे स्टैक को लेना ही नहीं है अगर 40 एम mm की गिट्टी 70 प्रतिशत से अधिक हो गया तो। 65 एम mm छलनी पर मशीन से पीसे पत्थर की गिट्टी के धारण का प्रतिशत 10 प्रतिशत से अधिक हो गया तो तो क्या होगा? इसमें भी स्टैक को अस्वीकार कर दिया जाएगा। 40 एम mm छलनी पर मशीन से पीसे पत्थर की गिट्टी के धारण का प्रतिशत 40 प्रतिशत से कम हो तो क्या होगा? अगर 40 प्रतिशत से कम अगर 40 एम mm की गिट्टी है तो भी उसे
रिजेक्ट किया जाएगा।
20 एम mm छलनी पर मशीन से पीसे पत्थर की गिट्टी के धारण का प्रतिशत अंठानवे प्रतिशत से अधिक हो तो क्या होगा? उसे पूरा भुगतान किया जाएगा। 20 एम mm छलनी पर मशीन से पीसे पत्थर की गिट्टी की धारण क्षमता अगर 98 परसेंट से कम हो तो उसे रिजेक्ट किया जाएगा। रखरखाव के प्रयोजन के लिए आवश्यक गिट्टी की मात्रा का आकलन करके प्राकलन किया जाता है तो उसे जांचा जाता है एक सर्वेक्षण द्वारा प्रत्येक एक किलोमीटर में एक पटरी की लंबाई पर। गहरी स्क्रीनिंग प्रयोजन के लिए आवश्यक गिट्टी का प्राकलन द्वारा किया जाता है। तो डीप स्क्रीनिंग का जो प्रयोजन के लिए गिट्टी का प्राकलन किया जाता है एक किलोमीटर पर दो से तीन स्लीपर के लिए एक पटरी की लंबाई में पूरी गहराई तक गिट्टी सेक्शन की डीप स्क्रीनिंग चेक होता है। अतिलंघन के बावजूद केवल पहली गाड़ी के लिए का गति प्रतिबंध लगाया जाता है। तो ये अतिलंघन बोले तो ये रहता है H B T. H B T के बावजूद केवल पहली गाड़ी के लिए गति होती है तो वो 45 की गति होती है पहली गाड़ी के लिए। निम्नलिखित कारणों से गिट्टी भरी गाड़ियाँ पटरियों से उतर सकती है। तो वो उसमें होगा आंसर ए और बी दोनों। गिट्टी की अत्यधिक उतराई के कारण ट्रैक का अवरोध हो सकता है और आंशिक रूप से वैगनों की उतराई से असमान भार होने के कारण भी हो सकता है।
गिट्टी की सुरक्षा कोटि के कर्मचारियों को एचबीटी कार्य के लिए अनुमति ना दे जो के लिए शेष है, तो वो पुनश्चर्या पुनश्चर्या पाठ्यक्रम इसका आंसर होगा। एचबीटी एचबीटी उतराई के समय कभी भी आपको एक ही दिशा में संचालन होना चाहिए, पुश बैक नहीं किया जाना चाहिए। सूर्यास्त के बाद और कोहरा के दिनों में एचबीटी का कार्य नहीं किया जाना चाहिए। इसमें सभी सही होगा। गिट्टी भरी गाड़ियां के साथ प्रेषित के लिए चालान की भेजी जाएगी जहां उतराई की योजना है। अगर जहां गिट्टी जा रहा है उसके लिए छः प्रतियां भेजी जाती है। अगले वीडियो में फॉर्मेशन के ऊपर बनाऊंगा। अगर इस ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।